Hi everyone, welcome to the YouTube channel of chemistry plus. यहाँ पे हमारे पास क्वेश्चन में गिवन है all the geometries of NH3 and H2O molecules are distorted tetrahedral. The bond angle in water is less than that of ammonia. Question में उसने बताया है कि हमारे पास जो NH3 मॉलिक्यूल होता है और जो हमारे पास H2O मॉलिक्यूल होता है, दोनों की जो ज्योमेट्रीज हैं दोनों के दोनों tetrahedral distorted tetrahedral geometry show करते हैं। लेकिन वो क्या कह रहे हैं कि जो हमारे पास वाटर का bond angle होता है वो कम होता है और जो हमारे पास ammonia का bond angle होता है वो ज़्यादा होता है। यानी अगर हमारे पास ammonia का जो यहाँ पे bond angle लगाया वो y है और H2O में जो bond angle बन रहा है वो x है, तो ये कह रहा है कि जो y है वो ग्रेटर देन है किससे, x से। और हमसे क्या कहा है, आप हमें इसका रीज़न बता दो। क्वेश्चन समझ में आया? अब देखते हैं कि इसका आंसर कैसे है। तो देखो, जब हम NH3 बनाते हैं, NH3 की स्ट्रक्चर कैसी होती है, ये है हमारे पास NH3 की लुईस डॉट स्ट्रक्चर। जिनको नहीं बनानी आती उनके लिए बता दूं, देखो ये हमारे पास नाइट्रोजन है, नाइट्रोजन के आउटर मोस्ट शेल में कितने इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, 5। यहाँ पे एक हाइड्रोजन, एक हाइड्रोजन यहाँ, एक हाइड्रोजन यहाँ, इनके आउटर मोस्ट शेल में कितने, एक एक इलेक्ट्रॉन है। तो यहाँ पे हमारे पास क्या हुआ, इन दोनों इलेक्ट्रॉन्स ने मिलके एक सिग्मा बॉन्ड का फॉर्मेशन कर दिया, यहाँ पे एक सिग्मा बॉन्ड, यहाँ पे भी एक सिग्मा बॉन्ड, और ये हमारे पास एक लोन पेयर बच गया। तो ऐसे हमारे पास यहाँ पे 3 बॉन्ड पेयर्स हैं और एक क्या है, लोन पेयर है। और हमारे पास यहाँ पे जो bond angle है ये कितना है, 107 डिग्री। यहाँ तक समझ आया? अब इसके बाद हमें क्या डिस्कस करना है, H2O। H2O की कैसी होती है स्ट्रक्चर, ऑक्सीजन हमारे पास सेंट्रल एटम होता है, एक हाइड्रोजन सिग्मा बॉन्ड के साथ यहाँ पे, एक हाइड्रोजन यहाँ पे। ऑक्सीजन के पास दो लोन पेयर्स होते हैं, ये हो गए दो लोन पेयर्स। आपको पता होगा कि जब हमारे पास दो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं तो उन्हें हम क्या कहते हैं, एक लोन पेयर। तो यहाँ पे कितने, 4 इलेक्ट्रॉन्स हैं, इसलिए दो लोन पेयर्स हैं। अब यहाँ पे ये वाला जो एंगल है ये कितना है, 104.5 डिग्री। अब ये जो क्वेश्चन में हमसे पूछ रहा है, कह रहा है कि इसकी ज्योमेट्री भी डिस्टॉर्टेड tetrahedral है, इसकी भी डिस्टॉर्टेड tetrahedral है, तो फिर ऐसा क्यों है कि इसकी वैल्यू, ये जो bond angle की वैल्यू है ये कम है और ये वाली जो bond angle की वैल्यू है वो ज़्यादा है। तो देखो यहाँ पे क्या हो रहा है, ये जो दो लोन पेयर्स हैं ये क्या कर रहे हैं, आपस में रिपल्शन कर रहे हैं। अब देखो आपको ये बात पता होगी कि हमारे पास जो सबसे ज़्यादा रिपल्शन होता है वो लोन पेयर लोन पेयर के बीच में होता है, फिर उससे कम बॉन्ड पेयर लोन पेयर के बीच में होता है, और सबसे कम रिपल्शन होता है हमारे पास बॉन्ड पेयर बॉन्ड पेयर के बीच में। तो यहाँ पे क्या होगा, ये दोनों लोन पेयर आपस में एक दूसरे को रिपेल करेंगे और क्या करेंगे, जब ये दोनों खुलना शुरू करेंगे, ये इधर होना शुरू करेगा, ये इधर होना शुरू करेगा, तो ये दोनों क्या होंगे, पास हो जाएंगे। यानी कि ये जो बॉन्ड पेयर्स हैं, ये वाली हाइड्रोजन और ये वाली हाइड्रोजन, पहले जितने एंगल पे थी उससे एंगल को घटा के कम कर देंगी। यहाँ पे ऐसा क्या है नाइट्रोजन में, यहाँ पे सिर्फ एक ही लोन पेयर है तो यहाँ पे रिपल्शन कम हो रहा है, यहाँ पे दो लोन पेयर होने की वजह से रिपल्शन ज़्यादा हो रहा है, तो इसीलिए ये वाला जो एंगल है आपके पास ये कम होता है as compare to NH3 molecule. I hope आपको समझ आया होगा, वीडियो हेल्पफुल रही होगी। Thank you so much for watching.